Gyanyagya की इस अनोखी कक्षा में आपका स्वागत है। मैं हूँ आरती। चलिए शुरू करते हैं आज का अध्याय।
MS Excel 2007 के इस अध्याय में हम सीखेंगे रिबन छुपाना तथा वापस लाना, फॉर्मेटिंग हेतु Mini Toolbar का उपयोग करना, क्विक एक्सेस टूलबार का उपयोग करना और शॉर्टकट की का उपयोग करना। आइए सबसे पहले हम आपको बताते हैं रिबन हाइड करना। हम आपको पहले भी ये संक्षिप्त में बता चुके हैं। आज हम इसी कार्य को अलग तरीके से करना सीखते हैं। अगर हम रिबन को छुपाना चाहते हैं तो हम किसी भी टैब पर डबल क्लिक करेंगे। ये देखिए, रिबन जो है वो हाइड हो गई है और अब सिर्फ टैब्स के नाम यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, डिटेल्स नहीं। और अगर हमें रिबन को अनहाइड करना है तो फिर हम किसी भी टैब पर डबल क्लिक करेंगे। ये देखिए, रिबन वापस आ गई है। टैब्स की डिटेल्स भी यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। अगर हम चाहते हैं कि रिबन के साथ टैब्स भी हाइड हो जाएं तो उसके लिए हम व्यू पर जाकर फुल स्क्रीन पर क्लिक करेंगे। ये देखिए, यहाँ से टैब्स, उनकी डिटेल्स सब हाइड हो गए हैं। अब अगर हमें नॉर्मल स्क्रीन वापस चाहिए तो एस्केप बटन प्रेस करेंगे। उसको प्रेस करते ही ये देखिए वापस से रिबन, टैब्स, उनकी डिटेल्स, ये सब कुछ वापस आ गए हैं। अब हम आपको बताते हैं फॉर्मेटिंग से रिलेटेड कुछ ट्रिक्स। अभी तक हम होम टैब में जाकर के फॉन्ट का स्टाइल, कलर, अलाइनमेंट इत्यादि बदलते थे, किंतु फॉर्मेटिंग करने के लिए हमारे पास रिबन के अलावा एक छोटा सा ऑप्शन और भी है और वो है mini toolbar. Mini toolbar के लिए हमें सेल पर जाकर बस राइट क्लिक करना है और देखिए ये Mini Toolbar हमारे सामने आ गया। अब इसमें फॉर्मेटिंग के ऑप्शंस दिए हुए हैं जिसकी सहायता से हम फॉर्मेटिंग संबंधित कार्य शीघ्रता से कर सकते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं इस Mini Toolbar में फॉर्मेटिंग के बेसिक ऑप्शंस जैसे फॉन्ट, साइज, कलर, अलाइनमेंट इत्यादि मिल जाते हैं। इनमें से जिस भी ऑप्शन की हमें ज़रूरत हो वो हम यहीं से यूज़ कर सकते हैं। जैसे हमें फॉन्ट का साइज़ चेंज करना है, ये अभी साइज़ है 12, इसको हमने कर दिया 14। तो ये देखिए जिस सेल पर हम थे उसका फॉन्ट साइज़ चेंज हो गया है। इसको वापस चेंज करना हो तो यहीं से Mini Toolbar की सहायता से हम इसे फिर बदल सकते हैं। इसी तरह सेल के अंदर अगर हम किसी टेक्स्ट को सिलेक्ट करते हैं तो बिना राइट क्लिक किए Mini Toolbar से भी छोटी एक टूल बार ओपन हो जाती है, जो आपको पहले तो धुंधली नज़र आती है। हमने जो टेक्स्ट सेलेक्ट किया है उसके ऊपर आप देख सकते हैं धुंधला सा एक टूल बार जो है वो नज़र आ रहा है। जैसे ही हम माउस को उसके ऊपर ले जाते हैं तो वो फिर हमको क्लियर नज़र आने लगता है। ये Mini Toolbar से भी छोटी है और इसमें फॉर्मेटिंग के कम ऑप्शंस हैं। जैसे यहाँ पर हम फॉन्ट, उसका साइज़, फॉन्ट को बोल्ड करना, इटैलिक करना, कलर करना इत्यादि कर सकते हैं। उदाहरण के लिए हमने जो टेक्स्ट सेलेक्ट किया है हम उसको कलर करना चाहते हैं, तो ये यहीं से हमने उसको कलर कर दिया है। अब हम आपको बताते हैं क्विक एक्सेस टूलबार का उपयोग करना। यूँ तो हम इसका उपयोग आपको पहले भी संक्षिप्त में बता चुके हैं, पर आज हम इसी कार्य को अलग तरीके से करना सीखते हैं। ये ऑफिस बटन के पास में क्विक एक्सेस टूलबार होता है। इसमें कुछ कमांड्स दी हुई होती हैं जिसका इस्तेमाल हम सीधे उसके आइकन पर क्लिक करके कर सकते हैं। अभी हमारे पास क्विक एक्सेस टूलबार में केवल तीन ऑप्शंस हैं, सेव, अंडू और रीडू। पर अगर हम इसमें और ऑप्शंस ऐड करना चाहें तो कर सकते हैं। ऑप्शंस ऐड करने के लिए क्विक एक्सेस टूलबार के कॉर्नर में एक डाउनवर्ड एरो है, उस पर क्लिक करें। अब इसमें यहाँ पर कुछ कमांड्स और दिए हुए हैं, अगर आप इनमें से कोई लेना चाहते हैं तो वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं, और अगर आपको और ज़्यादा कमांड्स चाहिए तो मोर कमांड्स पर जाकर क्लिक करें। ये देखिए अब ये एक बॉक्स ओपन हो गया है। इसमें यहाँ पर वो ऑप्शंस हैं जो कि अभी हमारे पास क्विक एक्सेस टूलबार में प्रेजेंट हैं, और ये वो ऑप्शंस हैं, या हम यूँ कह सकते हैं ये उन ऑप्शंस की लिस्ट है जिनमें से हम और ऑप्शंस को लेकर के यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। जो भी ऑप्शन हमें चाहिए उस पर हम क्लिक करेंगे। जैसे हमने चुना डिलीट शीट कॉलम्स, इसको सिलेक्ट किया और अब हम ऐड पर क्लिक कर देंगे। ये जैसे ही ऐड पर क्लिक किया, ये देखिए ये ऑप्शन यहाँ पर आ गया। इस तरह से जो भी ऑप्शंस आपको चाहिए उन्हें आप सेलेक्ट करके ऐड करते जाएं। ये देखिए सारे ऑप्शंस यहाँ पर ऐड हो गए हैं। जो भी ऑप्शंस आपको चाहिए वो जब आपने ऐड कर लिए हों तब ओके पर क्लिक कर दें। अब आप देख सकते हैं क्विक एक्सेस टूलबार में जो भी ऑप्शंस हमने ऐड किए थे वो सब यहाँ पर आ गए हैं। इससे हमारा काम आसान हो जाएगा, हमें बार-बार रिबन में जाकर एक ही काम करने की ज़रूरत नहीं है। बस क्विक एक्सेस टूलबार में उस ऑप्शन पर एक क्लिक करें और आपका काम हो जाएगा। हम इसको यूज़ करके देख लेते हैं। मान लीजिए हम इस कॉलम को डिलीट करना चाहते हैं, तो ये इस कॉलम को सबसे पहले हमने सेलेक्ट किया और यहाँ पर यह ऑप्शन है कॉलम डिलीट करने का, इस पर जाकर के क्लिक करेंगे ये देखिए कॉलम डिलीट हो गया। अभी जो हमने कमांड दिया था वो हमको अंडू करना है, तो उसके लिए हम अंडू पर जाकर क्लिक करेंगे। तो ये देखिए जो कॉलम डिलीट हुआ था वो वापस से आ गया है। अगर प्रिंट प्रीव्यू देखना है तो उसके लिए हम प्रिंट प्रीव्यू पर जाकर क्लिक करेंगे तो ये हमको प्रिंट प्रीव्यू दिख जाएगा। अब ये जो हमने यहाँ पर अलग-अलग ऑप्शंस ऐड किए हैं, अगर हम उनका क्रम बदलना चाहते हैं तो वो भी हम कर सकते हैं। मान लीजिए हमें प्रिंट प्रीव्यू वाला जो ऑप्शन है वो चौथे नंबर पर चाहिए, तो उसके लिए डाउनवर्ड एरो पर क्लिक करेंगे, मोर कमांड के ऑप्शंस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ से जो भी ऑप्शन हमें ऊपर लाना है उसे सिलेक्ट करेंगे। ये हमको प्रिंट प्रीव्यू ऑप्शन चौथे नंबर पर चाहिए तो हमने इसको सिलेक्ट किया। अब हम अप एरो पर तब तक क्लिक करेंगे जब तक कि ये हमारी मनचाही जगह पर न पहुंच जाए। ये देखिए अब ये चौथे नंबर पर आ गया है। इसी तरह हम सभी ऑप्शंस का नंबर चेंज कर सकते हैं और काम हो जाने के बाद ओके पर क्लिक कर दें। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये क्रम बदल गया है, चौथे नंबर पर प्रिंट प्रीव्यू वाला ऑप्शन आ गया है। सभी ऑप्शंस को हम शॉर्टकट की से भी यूज़ कर सकते हैं। उसके लिए हम ऑल्ट की प्रेस करेंगे। ऑल्ट की प्रेस करते ही ये देखिए क्विक एक्सेस टूल बार में जो भी कमांड्स थी उन सबके नंबर आ गए हैं। साथ ही दूसरे जो हमारे टैब्स हैं उनके भी अलग-अलग लेटर्स आ गए हैं। अब मान लीजिए हमको इन कमांड्स के अंदर इंसर्ट शीट रो वाला कमांड उपयोग में लाना है तो उसके लिए ये 9 नंबर दिया हुआ है। अब हम 9 नंबर अगर प्रेस करेंगे तो ये देखिए एक और रो जो है वो यहाँ पर इंसर्ट हो गई। अब देखिए ये जो रो इंसर्ट हुई है इसको हमको डिलीट करना है, तो उसके लिए ऑल्ट की प्रेस करेंगे। तो उसके लिए जो ऑप्शन है वो 6 नंबर पर है। हम 6 नंबर की की प्रेस करेंगे, ये देखिए रो जो है वो डिलीट हो गई। अभी हमने क्विक एक्सेस टूलबार में जो कमांड्स दिए हुए थे उनके लिए शॉर्टकट कीज़ का उपयोग किया। इसी तरह से टैब्स के लिए भी शॉर्टकट कीज़ आ जाती हैं। जैसे ही हम अल्टर की प्रेस करते हैं तो ये देखिए यहाँ पर इनके लिए भी शॉर्टकट कीज़ आ गई हैं। मान लीजिए हम पेज लेआउट यूज़ करना चाहते हैं, इसके लिए शॉर्टकट की पी है। हम जैसे ही पी की को प्रेस करेंगे तो पी प्रेस करते ही पेज लेआउट वाला टैब जो है वो खुल गया है और इसके अंदर जो सब ऑप्शंस हैं उसके लिए भी शॉर्टकट कीज़ आ गई हैं। मान लीजिए हम इसका बैकग्राउंड चेंज करना चाहते हैं तो बैकग्राउंड के लिए शॉर्टकट की है जी। जी प्रेस करते ही बैकग्राउंड चेंज करने के लिए ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ से जिस भी लोकेशन से हमको बैकग्राउंड के लिए पिक्चर लेनी है वो हम चुन सकते हैं और उसको चुन करके बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं। अब अगर हमको बैकग्राउंड हटाना है तो वापस हम इसको अंडू कर देते हैं। यहाँ पर क्विक एक्सेस टूलबार में हमने जो कमांड्स जोड़े हैं उनकी संख्या है नौ। अब अगर हमको दसवीं कमांड इसमें ऐड करनी है तो उस कमांड को हम सिलेक्ट करके यहाँ पर ले आएँगे। अब ये देखिए, ये हो गई है दस कमांड्स। अभी तक हमने देखा था कि यहाँ पर जो भी कमांड्स थी उनके लिए जब हमने शॉर्टकट की का उपयोग किया तो एक से लेकर नौ तक अंक उसके लिए आ गए थे। अब अगर हम वापस वो यूज़ करना चाहते हैं तो यहाँ देख सकते हैं कि क्योंकि हमारे कीबोर्ड में नौ तक ही अंक होते हैं तो अब जो दसवीं कमांड है उसके लिए यहाँ पर आया है ज़ीरो नौ। अगर हम इसके आगे और भी कमांड्स ऐड करेंगे तो वो फिर ज़ीरो आठ, ज़ीरो सात आदि नंबर पर आएँगी। MS Excel 2007 के इस अध्याय में हमने सीखा रिबन छुपाना तथा वापस लाना, फॉर्मेटिंग हेतु Mini Toolbar का उपयोग करना।